नमस्कार बहुत वगत है आपका आप देख रहे हैं किस्मत कनेक्शन और मैं हूँ आपके साथ छेलेंद्र पांडे बात करेंगे 12 राशियों के दैनिक राशी फल की और कारिकरम के अंट में आपको बताएंगे एक लकी टिप के बारे में और एक सक्सेस मंत्र के बारे में तो चलिए कारिकरम की शुरुवात करते हैं और सबसे पहले जानते हैं पंचांग दिनांक 13 अक्टूबर 2024 दिन रवीवार तिथी है आश्विन शुक्ल पक्ष की दश्मी तिथी प्रातः 9 बच के 8 मिनट तक नक्षत्र है धनिष्ठा नक्षत्र चंद्रमा मकर राशी में संचरण कर रहे हैं दोपेहर 3 बच कर 44 मिनट तक राहु काल का समय शाम के 4 बच के 30 मिनट से लगभग 6 बजे तक पश्चिम दिशा की तरफ यात्रा करने की मना ही है लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है मजबूरी है तो जरासा पान का पत्ता खाकर और भगवान का समरण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे बात करते हैं दिनांक 13 अक्टूबर 2024 यानि रवीवार को प्रातः 5 बच कर 30 मिनट पर ग्रहों की इस्थिती क्या है सूर्य और केतू विद्यमान हैं कन्या राशी में बुद्ध और शुक्र तुला राशी में चंद्रमा मकर राशी में शनी कुम्भ राशी में राहु मीन राशी में ब्रहस्पती व्रिशब राशी में और मंगल फिलहाल संचरण कर रहे हैं मिथुन राशी में ग्रहों की इसी इस्थिती के आधार पर आगे हम जानेंगे कि आपका दैनिक राशी फल कैसा रहने वाला है अब जान लेते हैं मेश, व्रिशब, मिथुन और करक राशी के लोगों का दैनिक राशी फल मेश, राशी कोई महत्वपूर्ण काम आपका बन जाएगा धन की स्थिती आपकी कुल मिलाकर ठीक रहेगी परिवार में व्यस्तता बनी रहेगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा व्रिश अबराशी स्वास्थ्य बेहतर होता जाएगा महत्वपूर्ण काम आपके बन जाएगे परिवार में आपके खुशहाली आएगी खाने पीने की वस्तुका दान कर दें तो दिन बेहतर होगा मिथुन राशी व्यर्थ की चिन्ता हो सकती है चोट चपेट से सावधान रहें शाम से इस्थितियों में सुधार होना शुरू हो जाएगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएगी करकराशी स्वास्थ्य अच्छा बना रहेगा रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होंगे वाहन सावधानी से चलाईएगा भगवान सूर्य को अगर जल अर्पित कर दें तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएगी लेकिन आपको याद दिला दें कि कारिक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे एक लकी टिप के बारे में और सक्सिस मंत्र के बारे में अब जान लेते हैं सिंग, कन्या, तुला और व्रिश्चिक राशी के लोगों का दैनिक राशी फल सिंग राशी, स्वास्थ्य में आपके सुधार होगा, करियर की बाधा दूर होगी, यात्रा के योग आपके बन रहे हैं खाने पीने की वस्तु का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा कन्या राशी, काम की अधिकता रहेगी, धन लाब के योग बन रहे हैं, किसी अतिथी का इस समय आगमन होगा भगवान सूर्य को अगर जल अरपित कर दें तो दिन बेहतर होगा तुला राशी, स्वास्ति का ध्यान बनाए रखें, करियर में विवादों से बचाव करें, शाम से इस्थितियों में सुधार होना आरंब होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें, तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएंगी व्रिष्चिक राशी, धन लाब के योग बन रहे हैं, परिवार में मंगल कार्य होंगे, वाहन सावधानी से चलाएंगे किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें, तो दिन बेहतर होगा कारिक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे एक लकी टिप के बारे में और एक सक्सेस मंत्र के बारे में अब जान लेते हैं धनू, मकर, कुम्भ और मीन राशी के लोगों का दैनिक राशी फल धनू राशी, करियर में कोई बड़ा परिवर्तन हो सकता है, रिष्टों की समस्या आपकी हल होगी उपहार सम्मान का आपको लाब मिलेगा, खाने पीने की वस्तु का अगर दान कर दें, तो दिन बेहतर होगा मकर राशी, मानसिक चंता आपकी दूर होगी, करियर की इस्थिती आपकी अच्छी रहेगी, किसी मनो रंजन में व्यस्त रहेंगे खाने पीने की वस्तु का दान कर दें, तो दिन बेहतर होगा कुम्भ राशी, स्वास्थ का ध्यान बनाए रखें, विवादों से इस समय बचाव करें, शाम से आपकी इस्थितियों में सुधार होना शुरू हो जाएगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान कर दें, तो दिन की मुश्किलें कम हो जाएगी मीन राशी, करियर में आपको सफलता मिलेगी, रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होंगे, खान पान में सावधानी बनाए रखें, भगवान सूर्य को अगर जल अरपित कर दें, तो दिन बेहतर होगा ये तो रहा बारा राशी के लोगों के लिए उनका दैनिक राशी फल, अब जान लेते हैं आपके जीवन को बेहतर बनाने के लिए लकी टिप देखिए, घर से कभी भी क्रोध में मत निकलिये, और बिना कुछ खाए हुए मत निकलिये, घर से खाली पेट निकलेंगे, क्रोध में निकलेंगे, तो दिन भर के कारियों में असफलता का सामना करना पड़ेगा अगर घर में कुछ भी खाने को नहीं है, एक चुटकी चीनी खाके पानी पी करके तब निकलिये, और घर से प्रसंद मन से निकलिये, क्रोध में और तनाव में अगर घर से बाहर निकलेंगे, तो दिन भर आपको असफलता मिलती रहेगी, अब बात कर लेते हैं दिनांग 13 अक्टूबर दो हजार चौबिस दिन रवीवार के सक्सेफ मंत्र के बारे में, तेरह अक्टूबर रवीवार को प्राता काल सूर्य भगवान को जल अरपित करें, इसके बाद नौ बार ओम आदित्याय नमहा ओम आदित्याय नमहा इस मंत्र का जब करें, अगर आप प्राता काल ऐसा कर लेते हैं, तो दिन भर के कारियों में आपको सफलता अवश्य मिलेगी, तो आपका दिन शुब हो, मंगल में हो, इसी कामना के साथ मुझे दीजिये इजाज़त, अगर आप मुझसे जुड करके अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, और चाहते हैं कि आपकी समस्याओं को जोतिश के माध्यन से सुलजाया जाए, तो आप हमसे संपर्ख कर सकते हैं, जुड सकते हैं, एश्चो तक पर.